जहन सातियों दिल से वेलकम हैं आपके अपने परिवार कॉंपलस के अंदर तो आईए भाई दो तिन मिंट का समय जरूर निकालिए और एंड तक देखिए भाई बहुत सारी चीजें एक आइडिया होता है जो आपकी जिंदगी बदल सकता है तो बताना चाहूंगा कि लो जी आ गई निव एंटिटी भरती अब ये नहीं बोलना कि एंटिटी भरती आ गई पुराना हो गया भाई अब आप बोलोगे अरली चाइड हुड एजूकेटर की भाई भरती आई है चलो क्या सबी स्टेट फोम भर पाएंगे भाई राजस्तान में भरती आई है हर्याना इसकस करेंगे और सबसे पहले भाई बताना चाहूंगा कि यहां पर ये जो भरती निकली है ये भाई सबी स्टेट में क्योंकि जो नई शिक्षा नीती है जैसे जैसे लागू होती जा रही है तो ये भरतियां भी पीछे पीछे आती जा रही है हर्याना में इंतिजार था पहले बाजी मार गया भाई राज्यस्तान पहले भरती निकालने जा रहा है तो टैंशन मत लीजिएगा हर्याना में भी निकलेगी भाई तो चलिए यहां पर में सवाल है कि ये जो भरती है E.C.C.E. का ये जो डिपलोमा है इसको भाई कैसे करें है ही नहीं हमारे पास तो कैसे कर सकते हैं तो भाई एक तो आपको पता होगा कि N.I.U.S. बोर्ड है और इगनो बोर्ड है अगर भाई कोई हर्याना से है तो भाई इसका 15 जुलाई लाश्ट है और आगे भाई मार्च में एकजाम दे दीजिएगा तब तक वकैंसी नहीं आएगी भाई आपका हर्याना वालों का तो बेडा पार हो जाएगा तो यहाँ पर भाई इनसे फोम ही भरियेगा वहाँ पर आप सेफ हो जाओगे हर्याना से है तो ये डिपलोमा जरूर कर लो मेरी माता बैनो ये मोका नहीं आएगा और कोई ये जेबिटी के तरा नियां लाक दो लाक रपया लगेगा मातर आठ है यार में ये पूरा डिपलोमा आप घर बैठके इनी बोर्डों से भाई सरकारी बोर्ड से आप कर सकते हो अगर कोई करना चाता है तो अभी भी मोका है क्योंकि ये पहले ही डे और इकान्वे पांस तान्वे पर वर्सम मैसिज कर देना जिसको ट्रस्ट है भाई हाथ जोड के अधर वाईज आपको ट्रस्ट नहीं है तो मत किजिए भाई कहीं से भी कर लो अपने फीस आठ यार है प्रोप पर इसके लाबा एक भी रुपया नहीं है हाफ पहले और हाफ आपने एकजाम टाइम देनी है भाई चलिए अब मैं बात करूँगा कि क्या जो सबी स्टेट अधर स्टेट भी लीजीबल होंगे तो भाई ये पता चलेगा जब ठारा को वकैंसी निकलेगी वहाँ पर अगर अधर स्टेट लीजीबल होंगे तो मैं जरूर वीडियो लेक मिलती है तो आपको अवश्या बताया जाएगा तब तक भाई आप इंतिजार करें ये अधर स्टेट वाले और इसके साथ ही भाई अगर किसी के पास ECC डिपलोमा नहीं है राज्यस्तान से बिलोंग करते हो तो भाई आपने इस नंबर पर वरसम मैसिज कर देना है आपको जैन्वन भाई जैन्वन रेट के अंदर आपको ये डिपलोमा करवाया जाएगा और भाई वो आपने आज कल में ही मैसिज करना है भाई बाद में ये नहीं होगा तो इस तरह से आप ये अरली चाइडूज एजूकेटर राज्यस्थान में बन सकते हो भाई मोकाद जाना नहीं चाहिए तो ये मैं पहले बता रहा हूं और जैसे आज राज्यस्थान की बात कर रहे हैं हर्याना वाले सुन लो भाई हिमाचल वाले अदर स्टेट वाले सुन लो एक दिन आपका भी जिकर करेंगे और फिर क्या होगा फिर आप पश्ता होगे हमने तो इसी सी करा नह मास्टर ने बोला था कर लो तो भाई हाथ जोड के रिक्वेस्ट है आप इस डिपलॉम में को अवश्या करो भाई अवश्या कीजिए आपको फुल फैदा मिलेगा तो मैं जानकारी को यहीं स्टोप करूँगा और भाई अपना एक टेलीग्राम चैनल है उस पर जुड़ि अगर किसी को ट्रस्ट नहीं है तो हाथ जोड के रिक्वेस्ट है भाई होर चैनल पर जुड़िये बहुत बड़े बड़े भाई इंफोर्मेशन देते हैं तो आप उनके साथ जुड़ सकते हो भाई जो हमारे जो हमारा काम है आपको फ्यूचर के लिए स्क्योर करना प्रो है सरकारी बोर्ट है तो उनका भाई बेडा पार अवश्या होगा तो चलिए थैंक्यू भे सभी को भाई